दोस्तों, यदि आप बैंक में नौकरी पाना चाहते हैं तो आपके लिए काफ़ी सुनहरा मौका है, क्योंकि IDBI बैंक जो है आपके लिए मौका लेकर आई है। करीब एक हज़ार से भी अधिक पदों पर यह बहाली के लिए ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुकी है। इस video में हम पूरी जानकारी समझेंगे कि इस बहाली के लिए आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, साथ ही साथ कौन कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं वो पूरी जानकारी समझेंगे। फिर आपको फॉर्म भर के आपको दिखाएंगे ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो। इससे जुड़ी पूरी जानकारी video डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर मिल जाएगा, जहां से आकर इनके Website पर आकर यहां से आप क्या कर सकते हैं, इनका नोटिफिकेशन को भी आप देख सकते हैं जो हमने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। यहाँ पर कुल बहाली आपकी जो होने वाली है एक हज़ार छत्तीस पोस्ट पे होने वाली है और हर कैटेगरी के अनुसार आप यहाँ पर देख पाएंगे कि किस कैटेगरी में कितने सीटें रखी गई है। ये जो आपकी बहाली होगी भाई मेरे, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस बहाली है, जिसकी जानकारी ऊपर में नोटिफिकेशन में क्लियर कर दिया गया है। मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है कि अभी आपको एक सालों के लिए जॉब दिया जाएगा। अगर आपकी परफॉर्मेंस बेहतर होती है तो दो साल और आपको मौका मिलेगा, मतलब कुल मिलाकर तीन साल मौका मिलेगा। तीन साल बाद आपको इस नौकरी से हटाया भी जा सकता है, ये आप ध्यान रखिएगा। आइए पूरी जानकारी समझते हैं। यहाँ पर आपको पूरी डेट मेंशन है कि फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, आपकी एज क्या होगी। तो देखिए, एज आपकी जो काउंट होगी दो मई उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर एक मई दो हज़ार तेईस के बीच आपकी एज जो होगी वो बीस से पच्चीस वर्ष के बीच होगी। मिनिमम बीस है और अधिकतम पच्चीस वर्ष है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताया गया कि अगर आप ग्रेजुएशन पास है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज का कहीं भी कोई ये नहीं रखा गया कि आपका इतना परसेंट होनी ही चाहिए। इसके अलावा कोई डिप्लोमा कोर्स किए हैं वैसे कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, जो कि क्लियर इसमें बता दी गई है। तो आइए अब आपको बताते हैं कि आपकी सैलरी क्या होगी। देखिए, इस बहाली में हमने आपको पहले भी क्लियर किया कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस बहाली है। तो फर्स्ट ईयर आपकी जो सैलरी होगी उनतीस हज़ार पर मंथ होगी। सेकेंड ईयर आपकी जो सैलरी होगी वो आपकी इकतीस हज़ार होगी अगर आपके सेकेंड ईयर रखी जाती है तो। फिर थर्ड ईयर आपको अगर आपको रखी जाती है तो चौंतीस हज़ार तक आपकी सैलरी आपकी होने वाली है। तो ये इसमें जानकारी आपको दी गई है। साथ ही साथ एग्जाम के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो मिलेगी और साथ ही साथ जो एग्जाम आपकी होगी उसके लिए जो भी पैटर्न है उसकी भी जानकारी आपको मिल जाती है और एज में जो रिलैक्सेशन है उसकी जानकारी आपको दे दी गई है। तो पूरी जानकारी एक बार आकर आप समझ लीजिएगा ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले। और साथ ही साथ यहाँ पर जो आपकी थंब होनी होनी चाहिए, साथ ही साथ जो आपकी हेड राइटिंग डिक्लेरेशन है जिसके बारे में भी बताई गई, तो उसकी जानकारी हम आगे फॉर्म भरेंगे तो आपको बताएंगे। फॉर्म भरने के लिए इनके Website पे आएंगे। फॉर्म भरने की लास्ट जो डेट है सात जून है, इस चीज़ को ध्यान रखना है। और एग्जाम की टेंटेटिव आपको डेट भी दे दी गई नोटिफिकेशन में, जिसको देखकर आप तैयारी में लग सकते हैं।
यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है click here for new registration, जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने ये फॉर्म भरने की स्टेप आती है, जिसमें सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम डालनी है, जो आपके मार्कशीट पे होगा उसी नाम को कंफर्म करेंगे। मिडिल होगा तो मिडिल नेम और उसको कंफर्म करेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, उसको कंफर्म करना है। आपका जो फुल नेम होगा यहाँ पर आपको देख लेना है कि सही है या नहीं है। आपकी जो मोबाइल नंबर है डालना है, नंबर को कंफर्म करेंगे, अल्टरनेट नंबर है तो डालें, अन्यथा छोड़े। और यहाँ पर ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालते समय ध्यान रखें एट the rate जो आपकी होगी उससे पहले का जो भी आ, आपकी ईमेल होगी वो डालना है। जैसे अगर मान लीजिए आपका अगर email ID Ram Kumar at the rate Gmail dot com है तो आपको इस बॉक्स में राम कुमार ही लिखना है, एट the rate आपको यहाँ पर आ जाएगी। और यहाँ पर डोमेन नाम में अगर जी मेल डॉट कॉम है तो आप यहाँ से जी मेल डॉट कॉम को सेलेक्ट करेंगे, ईमेल आईडी को यहाँ पर पूरा लिखेंगे कंफर्म वाले में, कैप्चा कोड को आपको फिल करनी है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पर देखेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो देखने को मिलता है, पासवर्ड आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या करना है कि फोटोग्राफ अपलोड करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको गाइडलाइन मिलता है कि आप पहले चेक करें कि किस प्रकार की फ़ोटो एक्सेप्टेबल है, उसको देखना है। सिग्नेचर देख लेंगे, जिसके लिए यहाँ पर चूज फाइल वाले पे क्लिक करेंगे, फ़ोटो अपलोड करेंगे। इस चेक बॉक्स में आपको टिक करना है, सिग्नेचर डालना है, यहाँ पर आपको टिक करना है और नीचे में एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर बेसिक डिटेल आपसे पूछी जाती है, जिसमें जो इस प्रकार रेड लगा हुआ है, स्टार बना है, वो डिटेल आपको डालना ज़रूरी है। जिसमें आपको सबसे पहले कैटेगरी बतानी है कि आप किस कैटेगरी के कैंडिडेट है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अगर आप विकलांग कैंडिडेट है 40% या उससे अधिक तो आप यस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो कुछ डिटेल आपको भरने की आवश्यकता नहीं है जो दिव्यांग के लिए भरनी है। अब यहाँ पर पूछा जाता है कि उन्नीस सौ चौरासी में जो दंगे हुए थे उस परिवार के, उस फैमिली के अगर आप चाइल्ड है, बच्चे हैं तो उसकी जानकारी आप पेश करेंगे, नहीं है तो सिंपली नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो कुछ डिटेल आपको डालने की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ पर आपको बोला जाता है कि आप रिलीजन बताइए, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, आप किस धर्म से बिलोंग करते हैं उसकी जानकारी देंगे। अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, माइनॉरिटी से, तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, एस नो में आप बता सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो एस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करना है। फिर आपको नीचे आना है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो आपकी पैलेस जो है, जो आपकी जन्म हुई है वो कौन से ज़िला में हुई है, उसकी जानकारी आप यहाँ पर आप बताएंगे, वो अपने ज़िला का नाम लिखेंगे। साथ ही साथ आपकी जो राज्य होगी, राज्य का नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे और यहाँ पर नेशनलिटी आपको इंडियन आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप इंडिया के बाहर के हैं तो अदर देन यानी अदर ऑप्शन को भी आप चुन सकते हैं। यहाँ पर कुछ जानकारी एडवाइस रिपोर्ट के बारे में पूछी जा रही है तो यहाँ पर आप नो करेंगे, नीचे आपको स्क्रॉल करना है।
जहां पर आप एग्जामिनेशन सेंटर रखना चाहते हैं जिस भी राज्य में, आप उस राज्य को यहां से सेलेक्ट करेंगे। उस राज्य में जहां भी सेंटर बनाए गए होंगे उस सेंटर का आपको नाम मिलेगा, उसको आप यहाँ से चुन सकते हैं। फिर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको बताया गया है कि टू जो आईडी कार्ड है आपको देना है, जिसमें आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। आप आधार कार्ड को चुनेंगे तो आधार नंबर डालेंगे, फिर सेकेंड आईडी के रूप में आप जो भी देना चाहते हैं उस नंबर को आपको यहाँ पर फिल करनी है। अब पर्सनल डिटेल में आपकी डेट ऑफ बर्थ की डिटेल डालनी है, जिसमें पहले डेट, मंथ और जो आपकी ईयर होगी यहाँ से आपको चयन करनी है। नीचे आएंगे, यहाँ पर पूछा जाता है कि आपकी जो जेंडर है वो क्या है, मेल है या फीमेल है, उसकी जानकारी देनी है। यह ऑप्शन उनके लिए है जो जुड़वा भाई बहन है। आप है तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। आपकी शादी हो चुकी है तो उसकी जानकारी बताएं, मैरिड करें, अन्यथा अनमैरिड वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। फादर का नाम डालना है, मदर का नाम फिल करनी है। साथ ही साथ आपका जो एड्रेस होगा, जैसा एड्रेस वन में विलेज, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस और एड्रेस थ्री में पुलिस स्टेशन को मेंशन कर सकते हैं, या आपके अनुसार एड्रेस कुछ अलग होता है तो आप अपने अनुसार एड्रेस मेंशन करेंगे। डिस्ट्रिक्ट को मेंशन करना है, साथ ही साथ अपने राज्य को मेंशन करना है। अगर आपका करस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है तो इस यहाँ पर टिक करेंगे, आपका एड्रेस फिलअप होगा। यहाँ पर आपको पिन कोड को फिल करनी है और नीचे देखेंगे एक एड्रेस आपको चुननी है जीएसटी इनवॉइस के लिए, तो यहाँ पर आप कोई भी एक एड्रेस को चुनेंगे, आपका जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगा वो आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर वैलिडेट योर डिटेल पे क्लिक करके एक बार देखेंगे कि आपका डिटेल सारा फिलअप तो है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आता है आपका एजुकेशनल डिटेल, जिसमें आपकी ग्रेजुएशन की डिटेल पूछी जाती है कि आपको कॉलेज का नाम बताना है, जिस कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन पास आउट किया है, यूनिवर्सिटी का नाम बतानी है और आपकी डिग्री कौन सी थी, बीए, बीएससी, बीकॉम या इसके अलावा भी इतने सारे ऑप्शन हैं, या अदर को भी इनमें नहीं मिलता तो डालकर आप उनका नाम डाल सकते हैं। किस साल आपने पास आउट किया है वो पासिंग जो डेट होगा आपके मार्कशीट पे होगा, उसको आपको पहले देख लेना है और जो भी आपकी होगी उसकी जानकारी आप वहाँ से फिल करेंगे। साथ ही साथ आपका जो परसेंटेज है वो कितना परसेंटेज मिला है और कौन सा आपका क्लास है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसकी जानकारी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब देखेंगे एकेडमिक ईयर, जैसे आपकी फर्स्ट ईयर में जो आपकी नंबर हुई होगी, अगर मान लीजिए आप में सेमेस्टर लागू होती है तो आप सेमेस्टर वाइज भी आप बता सकते हैं, या आप में ईयर लागू होती है तो फर्स्ट ईयर में आपके कितने नंबर मिले हैं वो नंबर बताएंगे, कुल कितने का हुआ था वो बताएंगे। इसी अनुसार अगर आप में सेमेस्टर है तो फर्स्ट सेमेस्टर में कितना हुआ था उसकी जानकारी देंगे और सेकेंड सेमेस्टर में कितना हुआ है उसकी जानकारी आप देंगे। अगर आप में ईयर है तो सेकेंड ईयर में फिर कितना है वो यहाँ पर डालेंगे, थर्ड ईयर में क्या था उस जानकारी आप देंगे। तो आप देखेंगे आपकी क्वालिफिकेशन किस अनुसार सेमेस्टर वाइज है या ईयर वाइज है उसकी जानकारी आपको फिल करनी है। नीचे आएंगे तो देखेंगे आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है उसकी जानकारी देनी है अगर है तो, अन्यथा ये डिटेल आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। प्रोफेशनल कोई क्वालिफिकेशन है तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं, अन्यथा इसको आप छोड़ सकते हैं। कुछ जानकारी यहाँ पर बोला जाता है कि अगर आप कंप्यूटर को ऑपरेट करना जानते हैं, उसका नॉलेज है आपके पास, या आपने कोई भी डिप्लोमा कोर्स किया है कंप्यूटर में तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं, ऐस करेंगे किस प्रकार की कंप्यूटर में आपकी नॉलेज है उसकी जानकारी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं पैंतीस कैरेक्टर में। फिर आप नीचे आएंगे, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कहीं काम किए होते हैं, उनके पास एक्सपीरियंस होते हैं, तो इसकी जानकारी भी आप बता सकते हैं, एस करेंगे तो उसकी जानकारी देंगे, नहीं है तो सिंपली आप नो करके भी इस जानकारी को आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए एस सी एस टी और अगर आप ओ बी सी से आते हैं तो प्री एग्जाम की जो ट्रेनिंग है आपको इसके तहत दी जाती है। अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर एस करेंगे, नहीं लेना चाहते तो नो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर लैंग्वेज की जानकारी आपको बतानी है कि कौन से लैंग्वेज आप जानते हैं। जैसे अगर मान लीजिए आपको इंग्लिश आता है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि इंग्लिश आपको पढ़ना आता है तो पढ़ना आप टिक करेंगे, लिखना आता है, बोलना आता है तो ये तीनों पर टिक करेंगे। इसी अनुसार अगर मान लीजिए आपको हिंदी भी आता है तो हिंदी पढ़ना आता है, लिखना आता है और बोलना आता है तो डाल सकते हैं। इसके अलावा भी और भी लैंग्वेज हो सकता है आपको आता हो, उसकी जानकारी बताएंगे और उसमें पढ़ना लिखना बोलना आता है जानकारी को फिल करेंगे, वैलिडेट करके डिटेल देखेंगे, फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर एक बार प्रीव्यू सेक्शन में सभी जानकारी को देख लेनी है, कोई डिटेल गलत है तो बैक जाकर आप इसको सुधार कर सकते हैं। सारा डिटेल सही है तो कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट करेगा नेक्स्ट पेज पे, जहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है, जिसमें आपको अपना थंब इस प्रकार अपलोड करेंगे, जो इस प्रकार देखेंगे ये आ जाएगा और यहाँ से ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। फिर आपको हैंड राइटिंग लिखना है, वो क्या लिखना है समझिए। जब आप नोटिफिकेशन देखेंगे पाँच नंबर पेज में इसकी जानकारी आपको दी गई है कि इसमें आपको लिखना है, जैसे आई में यहाँ पर आपका जो नाम होगा आप नाम मेंशन करेंगे और ये पूरे जो मैटर है एक सफ़ेद पेज पर यहाँ तक आपको लिखना होगा, जिसको आपको अपलोड करना है। ये पूरा मैटर को आपको लिखकर और स्कैन करके यहीं पर जो आपकी हेड राइटिंग डिक्लेरेशन है जिसको आपको डालना है, कैप्चा कोड को फिल करना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इस प्रकार ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आप पे जो भी पेमेंट लागू होता है देखने को मिलेगा। कैप्चा कोड को फिल करेंगे और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, पेमेंट गेटवे खुलेगा, यहाँ से आपको पेमेंट को पूरा करना है। Card, debit card, net banking, कोई भी ऑप्शन आप चुन सकते हैं और पेमेंट करने के बाद इसका प्रिंट लेकर रख लेंगे। इस प्रकार आप सभी कैंडिडेट IDBI bank के तरफ से जो बहाली निकाली गई है एग्जीक्यूटिव के तरफ से, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी हमने बताया। अगर आपको कहीं भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।